अजीज तलबा, हम पढ़ रहे हैं Thermodynamics और आज हम बात करेंगे इसके एक सब टॉपिक भी, और वो टॉपिक है कौन सा? थर्मो, थर्मल इक्विलिब्रियम। तो थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है, इसको, इसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, आप इसको अंडरस्टैंड करेंगे और हम इसको रिलेट करेंगे डेली एग्जाम्पल के साथ, और ताकि आप इसको आसानी से समझ सकें। तो चलते हैं इसके इन डिटेल काम पे, थर्मल इक्विलिब्रियम पे। लर्निंग आउटकम, लर्निंग आउटकम जो इसमें होंगे वो हमारे पास तीन हैं। एक्सप्लेन द थर्मल इक्विलिब्रियम, हम थर्मल इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन करेंगे। आप explain how liquid, liquid in a glass thermometer work, कि ये काम कैसे करता है। तो ये हमारे दो इसके अंदर जो हैं वो होंगे, अ, लर्निंग आउटकम। आप यहाँ पे देख रहे हैं मुख्तलिफ फिगर्स और इसमें नज़र आ रहा है, आपने डेली लाइफ में देखा कि जब हम एक गर्म केतली को हाथ लगाते हैं तो हमें हरारत पैदा होती है, हरारत पैदा होती है। इसी तरह हम हथेली पे जब किसी चीज़ को रखते हैं और वो गर्म हो तो हमें उससे हरारत फील करते हैं हम। तो हम देखते हैं कि ये, और इसको हीट कहते हैं। अब हीट है क्या? हीट, तो यहाँ पे जनाब हीट ये है, आप गौर से देखें, जियोथर्मल पावर है इसके अंदर, यहाँ पे ये हीट निकल रही है यहाँ पे। अच्छा, यहाँ ये जो बालों को किया जा रहा है, अच्छा हीट है। ये है हमारे पास एक जियोथर्मल पावर स्टेशन है जहाँ से हीट पे प्रोड्यूस हो रही है। और हीट होती क्या है? एंड नेक्स्ट है टेम्परेचर। What is temperature? तो जनाब हमने टेम्परेचर को देख रहे हैं, तो टेम्परेचर, what is the temperature? आप इस फिगर में आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे यहाँ ये इससे यूँ समझ लीजिए कि हमने नीचे ये एक जाली रखी हुई है और नीचे हमने एक ये लैंप रखा हुआ है जिससे हीट प्रोड्यूस कर रहा है। और उसके बाद आप देखें कि, अ, हमने एक बीकर रख लिया और बीकर के ऊपर क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक थर्मामीटर लगा रही है जो यहाँ की हीट को मेजर कर रहा है। तो जो टेम्परेचर है, द टेम्परेचर जो है, temperature is The temperature is is the degree of hotness. Temperature को अगर सिंपल से डिफाइन करें तो वो क्या है? Degree of hotness. Simple C definition है इसकी। Temperature is a degree of hotness and temperature is measure in Kelvin. और टेम्परेचर को किस चीज़ में मेजर किया जाता है? केल्विन के अंदर। किस चीज़ के अंदर टेम्परेचर को हम, अ, मेजर करते हैं? केल्विन के अंदर। When an object is heated, जब कोई ऑब्जेक्ट जो है is heated, it will absorb heat. क्या करेगी? ये हीट को अब्जॉर्ब करेगी and absorb, it will absorb heat energy and the temperature will rise. और टेम्परेचर क्या करेगा? राइज करना शुरू कर देगा। आपने देखा जिस तरह के आप इस, अ, डायग्राम के अंदर देख रहे हैं कि यहाँ पे जब हम इस फ्लेम से वाटर को गर्म कर रहे हैं, यानी ऑब्जेक्ट, इस ऑब्जेक्ट को मैं, it will absorb heat, और ये पानी जो है ये हीट को जज़ब कर रहा है। ये क्या कर रहा है? It absorb heat. ये क्या कर रहा है? हीट को अब्जॉर्ब कर रहा है। ये हीट, ये पानी जो है वो हीट को यहाँ पे क्या कर रहा है? अब्जॉर्ब कर रहा है। It absorb heat energy and the temperature will rise. और यहाँ पे टेम्परेचर जो, जो, जो थर्मामीटर हमने लगाया है तो उसके अंदर ऊपर जो थर्मामीटर जो है ना वो उसके अंदर बढ़ती हुई स्केल आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे थर्मामीटर जो है, अ, वो उसका बता रहा है कि इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है। When object is cold, जब किसी चीज़ को ठंडा किया जाता है, it will release heat energy, ये हीट एनर्जी रिलीज करेगा and the temperature will drop and reduce. और टेम्परेचर क्या होगा? वो ड्रॉप करेगा। क्या होगा? When object is cold, it will release heat energy and the temperature will, will absorb. हम अगर इसको आप यहाँ देखें, हम मुख्तलिफ चीज़ें ले रहे हैं, आयरन ले रहे हैं, ब्रिक ले रहे हैं, कोल्ड वाटर। तो जब हम इस सिस्टम को लेंगे तो हम अब आप देखिए कि जब, जब हम यहाँ पे ये बढ़ा, हम ऐसा करते हैं कि ये टेम्परेचर बढ़ा देते हैं और बढ़ाते हैं, अभी हम टेम्परेचर को नॉर्मल रहने देते हैं तो देखिए कोई इफेक्ट नहीं हो रहा। जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो क्या हो रहा है, इस व्हील ने चलना शुरू कर दिया। और जब ये व्हील चल, चलना शुरू हो जाएगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इसके अंदर जो है अब क्या हुआ क्या कि यहाँ पे हीट प्रोड्यूस हो रही है।
जो हीट प्रोड्यूस हो रही है उस हीट प्रोड्यूस होने से क्या हो रहा है, इसका टेम्परेचर जो है वो बढ़ रहा है। जब टेम्परेचर बढ़ रहा है तो हमें एक्चुअली जब हीट प्रोड्यूस हो रही है तो टेम्परेचर बढ़ेगा और ये थर्मोमीटर हमें बताता जाएगा कि आया कि ये थर्मोमीटर हमें बताएगा कि, कि जैसे जैसे थर्मामीटर में बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे हीट बढ़ती जाएगी, अब हमारे पास ये बढ़ता जाएगा। और इसी तरह जैसे ही हम इसको क्या करेंगे कि इसकी हीट कम करते जाएंगे, ठीक है, अब हीट कम करते जाएंगे, टेम्परेचर जो है वो कम होता जाएगा। आपने देखा कि when an object is heated, जब कोई चीज़ हीट की जाती है, it will absorb heat, उस बीकर ने हीट को अब्जॉर्ब किया energy, and the temperature will rise, और टेम्परेचर ऊपर गया या बढ़ गया। इसके साथ साथ ही हमने देखा when object is cold, जब उसी ऑब्जेक्ट को कोल्ड किया गया, it will release heat energy, इसने हीट एनर्जी जो है वो रिलीज की, एंड the temperature drop, और टेम्परेचर जो है वो ड्रॉप कर गया। तो आपने देखा इस तरह जो टेम्परेचर है, हम इसका टेम्परेचर का जब हीट दी जाए तो टेम्परेचर बढ़ेगा किसी चीज़ का, और जब हीट को हटा दिया जाए उसमें तो, तो टेम्परेचर कम हो जाएगा। अब आप देखिए comparison between temperature and heat. अब हमने टेम्परेचर और इसमें कंपेयर करना है, तो पहले हम देखेंगे डेफिनेशन। तो जब हम डेफिनेशन की बात करेंगे तो यहाँ पे जनाब ए temperature is the degree of hotness of object, कि डिग्री ऑफ हॉटनेस जो है वो टेम्परेचर की डेफिनेशन है कि जो डिग्री ऑफ हॉटनेस उसको हम टेम्परेचर कहेंगे। हीट की definition, heat is the amount of energy, heat energy की, अ, मकदार है that can be transfer from hot object to a cold object, जो कि एक हॉट ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट की तरफ ट्रांसफ़र होती है। दूसरी बात, ऐसा ही इंटरनेशनल सिस्टम में जब इसकी यूनिट देखें तो टेम्परेचर का जो यूनिट है वो है हमारे पास केल्विन। कौन सा यूनिट है इसका? केल्विन। और हीट का जो एसआई यूनिट है वो है जूल। जूल जो साइंटिस्ट का नाम है और ये हीट का यूनिट है। इस तरह मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, तो जो टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम जो इंस्ट्रूमेंट किया जाता है उसे हम कहते हैं थर्मामीटर। क्या कहते हैं? थर्मामीटर। तो अजीज तलबा, आपने अपने घरों में ये थर्मामीटर देखा होंगे।
और हीट को जो मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है वह जो जूल मीटर, या इसको जूल मीटर भी कहते हैं या इसको कैलोरीमीटर। तो आम तौर पे ये कैलोरीमीटर के नाम से ये, ये एक इंस्ट्रूमेंट मशहूर है जो हमें इसको हीट को मेजरमेंट करने, मेजरमेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। बेसिक एंड डिराइव्ड यूनिट। इसके बाद आप, आपको पता है टेम्परेचर जो है वो, वो एक बेसिक बेस क्वांटिटी है और हीट जो है वो एक डिराइव्ड क्वांटिटी है। तो आपने देखा कि बेस क्वांटिटी है और डिराइव्ड क्वांटिटी। इस तरह जो एक बात ये कि टेम्परेचर स्केलर क्वांटिटी है और हीट भी स्केलर क्वांटिटी है, दोनों जो है टेम्परेचर और हीट दोनों स्केलर क्वांटिटीज़ हैं, तो ये बात इनमें कॉमन है। तो आप, आपने देखा कि हमने कंपैरिजन किया बिटवीन टेम्परेचर एंड हीट, हमने उसकी डेफिनेशन देखी। Temperature degree of hotness of the object, heat is amount of energy that can be transformed from hot object to cold object. Unit इसका है केल्विन है, टेम्परेचर यूनिट केल्विन है, जबकि, अ, हीट का यूनिट जूल है। मेजरमेंट टेम्परेचर जो है थर्मोमीटर में मेजर किया जाता है और वो जूल मीटर या कैलोरीमीटर में मेजर की जाती है हीट। ये जो टेम्परेचर है वो एक बेस क्वांटिटी है और हीट जो है एक ड्राइव क्वांटिटी है। टेम्परेचर स्केलर क्वांटिटी है और हीट भी स्केलर क्वांटिटी है। और अगर आपके इम्तिहान में ये क्वेश्चन आ जाए कि कंपैरिजन करें टेम्परेचर को हीट को, तो ये पॉइंट आप इस तरह आप लिख सकते हैं कि इन दोनों को कैसे कंपेयर किया जा सकता है। उसके बाद when object is heated, when जब heated it will absorb heat energy and the temperature will increase, ये हमने देखा। When object is cold it will release energy and the temperature will decrease, temperature decrease हो जाएगा। एनर्जी अब्जॉर्ब होगी तो टेम्परेचर बढ़ेगा, अगर एनर्जी जो है वो रिलीज होगी तो टेम्परेचर कम होगा। ये एक सिंपल सी डेफिनेशन है हमारे पास। थर्मोमीटर। अब आप देखें डेली लाइफ में थर्मा, थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है। अब हम आ रहे हैं एक्चुअल असल टॉपिक के थर्मल इक्विलिब्रियम। तो यहाँ पे देखें ये एग फ्रॉम रेफ्रिजरेटर। अब जब एग जो है वो आ, आपने एग फ्रॉम रेफ्रिजरेटर, एक एग रेफ्रिजरेटर से लिया और क्या किया उसको, आप उसको डाल रहे हैं हॉट सूप में।
इस केस में क्या होगा? इस केस में होगा amount of heat from the hot soup to the egg is more than the amount of heat from egg to the hot soup. अब इस केस में जब हमने एग फ्रॉम रेफ्रिजरेटर से लिया और उसको हम हॉट सूप में डाल रहे हैं, amount of heat from the hot soup to the egg is more than the amount of heat from the egg to the hot soup. और हॉट सूप के दौरान यहाँ पे अमाउंट ज़्यादा होगी। दूसरी तरफ देखें क्यों हॉट सूप कोल्ड एग, वजह क्या थी कि सूप हॉट था, ये आप हाँ, ये आप बता रहे हैं सूप हॉट था और एग जो है वह कोल्ड था। इसी तरह अब दोनों ने आना है इक्विलिब्रियम में। इस तरह आप देखें डेली लाइफ के अंदर कि जब हम टेम्प-, किसी बच्चे का टेम्परेचर जो है वो चेक किया जाता है, कभी आपने किसी का टेम्परेचर चेक किया है? तो मतलब बाज़ार में सस्ता सा चालीस पचास रुपए का थर्मामीटर आपको मिल जाएगा, जिससे आप ये मालूम कर सकते हैं कि थेम-, किसी इंसान का टेम्परेचर चेक कर सकते हैं और आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको बुखार है या नहीं। तो आपको पता है 97.3 अगर उसका फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर है तो फिर ये वो नॉर्मल है, अगर उससे हाई है तो फिर उसको, उस इंसान को जिसका आप टेम्परेचर चेक कर रहे हैं उसको फीवर है। इसे सेम टेम्परेचर। अब हम देखते हैं कि thermal equilibrium has been achieve, the rate, the rate of transfer heat is the same. अब thermal equilibrium has been achieved, thermal equilibrium उस वक्त अचीव होगा जब thermal equilibrium has been achieved, the rate of transforming heat is the same, कि रेट ऑफ जो ट्रांसफॉर्म ऑफ हीट है वो सेम होगा। अब आप देखते हैं इनका सेम टेम्परेचर, तो यहाँ पे जनाब आप देखेंगे the thermal equilibrium has been achieved, the rate of transforming heat is the same, कि रेट ऑफ जो ट्रांसफॉर्मर हीट है वो सेम रहेगा। तो अभी आपने देखा कि हमने एक एग्जांपल आपके साथ शेयर की कि जब आपने एक एग जो है फ्रिज से निकाला तो उस वक्त उसका टेम्परेचर कम था और जो सूप था उसका टेम्परेचर ज़्यादा था। उसके बाद आपने क्या किया कि एग्स को उसके अंदर सूप के अंदर मिक्स कर दिया, सूप के अंदर डाल दिया। तो जब सूप के अंदर डालेंगे तो एक स्टेज ऐसी आ जाएगी जब उस सूप का टेम्परेचर और एग का टेम्परेचर सेम होगा, और इस स्टेज को हम क्या कहते हैं, इस स्टेज को हम कहते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम।
कि thermal equilibrium has been change, the rate of transfer heat is the same. अब rate of transfer of heat जो है वो सेम होगी। तो मुझे उम्मीद है कि अभी आपके जहन में कंसेप्ट बन गया होगा कि थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है, कि अगर एक बॉडी हॉट है और दूसरी बॉडी कोल्ड है और अगर हॉट से टेम्परेचर आ रहा है, एक स्टेज ऐसी आ जाएगी कि दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा और इस, इस स्टेज को हम कहते हैं, इस स्टेट को हम कहते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। अब एक्टिविटी करते हैं हम, देख एक्टिविटी क्या है, यहाँ पे देखिए ये हॉट वाटर है, यहाँ पे हॉट वाटर है और ये थर्मामीटर है, ये इसके अंदर एक ये हॉट वाटर दिया है और वो एक थर्मामीटर हमने हॉट वाटर रखा हुआ है। अब हम देखते हैं कि rise and fall of temperature of the water indicate that the difference between the hot and tap water, कि टेप वाटर और हॉट वाटर के जो टेप वाटर है और हॉट वाटर उसमें फ़र्क क्या है। When the hot water, hot water and the tap water are in, in the thermal contact, जब दोनों थर्मल कंटेक्ट में होंगे with each other, heat energy is transfer between the hot water and the tap water. Heat energy जो है ना वो ट्रांसफर होगी from between the hot water and the tap water, क्योंकि हॉट वाटर से टेप वाटर में हीट जो है वो ट्रांसफर होगी। क्यों? इसलिए कि दोनों का टेम्परेचर डिफरेंस है। और कब तक होती रही है? जब तक कि वो थर्मल इक्विलिब्रियम में नहीं आते। सो हम किस चीज़ पहुंचे, एनर्जी is, हम देखते हैं, energy is transferred at the higher rate from the hot water to the tap water, कि एक्चुअली एनर्जी जो है वो ट्रांसफर हो रही है from, transfer at higher rate from the hot water to the tap water, hot water से टेप वाटर पे। Energy is transfer low rate from tap water to the hot water. तो अब आपने देखा ये टू वे प्रोसेस है कि यहाँ पे क्या होगा, energy is transfer at the rate of, at a low rate, कि जो लो रेट से एनर्जी ट्रांसफर होगी from the tap water to the hot water, और एनर्जी ट्रांसफर होगी from higher, from the hot water to lower water, energy transfer. तो नेट अब नतीजा क्या हुआ, नतीजा हमारे पास निकला the net amount of energy transfer a has known as heat transfer. और वो जो net amount of energy transfer होगी उसको हम कहेंगे हीट ट्रांसफर, कि इतनी हीट जो है वो ट्रांसफर हो चुकी है।
When the when the two reading become equal, जब दोनों रीडिंग इक्वल हो जाएंगी, energy is energy transfer at the same rate between the hot water and the cold water. अब जब when the reading become equal, दोनों की रीडिंग इक्वल हो जाएंगी, energy is transfer at the same rate. अब एनर्जी हॉट वाटर और टेप वाटर से एक ही रेट में जो ट्रांसफर होगी। There is a not net heat transfer between them, और कोई भी हीट ट्रांसफर नहीं होगी। The two object are said to be thermal equilibrium. अब इन दोनों चीज़ों को हम कहेंगे कि वो दोनों थर्मल इक्विलिब्रियम के ऊपर मौजूद हैं। तो अब आप मेरा ख्याल है कि आपका काफ़ी हद तक थर्मल इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो चुका होगा। जनाब, block is hot and block B is at the room temperature. What will happen if the two block are in direct thermal contact? तो यहाँ पे ये जो ब्लॉक है हमारे पास, ब्लॉक ए, वो उसका टेम्परेचर हमें 98 सी दे दिया गया है। ये, ये जो ब्लॉक है ब्लॉक ए, और ब्लॉक बी जो है, ब्लॉक बी जो है उसका वो जो है उसका टेम्परेचर कम है, और वो कितना है, वो है 27 सी। तो अब दो हैं। अब हमने क्या किया कि दोनों को कॉन्टैक्ट, हमने दोनों को कॉन्टैक्ट कर दिया, दोनों को जोड़ दिया। जब जोड़ दिया तो क्या होगा, हीट एनर्जी हम देखेंगे, देखते हैं कि heat energy, heat, heat energy is transfer at the fast rate from the hot object, hot object A, A से फास्ट रेट में हीट एनर्जी जो ट्रांसफर होगी to the cold object, cold object B यहाँ पे फास्ट होगी। Heat is transfer at the slow, slow rate from the cold object to the hot object. और स्लो, अ, जो ऑब्जेक्ट होगी, जो कोल्ड ऑब्जेक्ट होगी, उससे स्लो, अ, ट्रांसफर होगी हीट फ्रॉम दी, अ, किससे, अ, rate from the cold object B to the hot object A, opposite case हो जाएगा। तो आपने देखा कि यहाँ पे हीट जो है दूसरे में कैसे कन्वर्ट हो रही है और कैसे एक दूसरे में यूं समझ लीजिए बदल रही है। तो यहाँ आपने अंदाज़ा लगा लिया, आपको अंदाज़ा हो गया कि हीट जो है वो किस तरह जो ट्रांसफ़र होती है। अब इसको हम देखते हैं, what happen to the temperature of the block, आप जो क्या होगा और why, what happen to the temperature of the block, why the hot object, The hot object क्या करेगी? रिलीज हीट, हीट रिलीज करेगी, while the cold object absorb heat. क्या करेगी? हॉट ऑब्जेक्ट जो है वो हीट को रिलीज करेगी और कोल्ड ऑब्जेक्ट जो है वो हीट को अब्जॉर्ब करेगी। हीट ट्रांसफर, ठीक है, the temperature of block A decrease. अभी क्या होगा, जो ब्लॉक ए है वहाँ उसका टेम्परेचर डिक्रीज होगा। The temperature of block B increase, और टेम्परेचर बी का टेम्परे-, ब्लॉक बी जो है उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा। Heat transfer to B increase the kinetic energy. अब जो हीट ट्रांसफर टू जो, जो बी को हीट ट्रांसफर होगी, the kinetic energy of the molecule increase. अब क्या कर देगी कि इसकी काइनेटिक एनर्जी जो है उस के मालिक्यूलों की वो बढ़ा देगी। क्या होगा कि मालिक्यूलों की काइनेटिक एनर्जी जो है वो बढ़ा देगी of its molecule. The net result is the transfer of heat energy from the hot object to the cold object. अब नेट जो होगी, नेट रिजल्ट ऑफ क्या होगा जितने ट्रांसफर का, transfer of heat energy from the hot object to the cold object. अब हॉट ऑब्जेक्ट से ये कोल्ड ऑब्जेक्ट में जाके ट्रांसफर हो जाएगी। तो ये एक स्टेज है, जब ये दोनों कंटिन्यू रहेगी तो एक स्टेज ऐसी आ जाएगी कि ये दोनों ऑब्जेक्ट जो हॉट थी जिसका टेम्परेचर नाइन ज़्यादा था और जो लो थी जिनका टेम्परेचर कम था, एक, एक बराबर टेम्परेचर पे आ जाएंगे और उसको हम कहेंगे कि ये state of equilibrium. What happen to the rate of heat transfer some time. आप अब क्या हो जाएगा, अब इसको गौर से देखिए। अब हमने देखा ब्लॉक ए, उसका टेम्परेचर, इसका पहले टेम्परेचर 98 था, इसका ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन था। अब दोनों का टेम्परेचर, अ, 37 और उसका टेम्परेचर भी 37। तो यहाँ पे देखें हीट अब इस तरह भी फ्लो कर रही है, इस तरह भी फ्लो करती हुई नजर आएगी, और हीट जो है वो इस तरह भी फ्लो करती हुई नजर आएगी। जब हीट तो इसको हम, इस स्टेज को हम कहेंगे, जब हीट दोनों तरफ फ्लो करेगी तो हम कहेंगे इसको थर्मल इक्विलिब्रियम। इस स्टेज को हम क्या कहेंगे, थर्मल इक्विलिब्रियम। तो जनाब after some time heat is transfer at the same rate between two molecule. अब हीट जो ट्रांसफर होगी वो सेम रेट से होगी दोनों में। The net rate of the heat transfer between the two object become zero. तो जो net rate of transfer heat होगा बिटवीन टू ऑब्जेक्ट वो कितना होगा, zero. The temperature block A equal to the temperature block B. अब इस स्टेज पे ब्लॉक ए का टेम्परेचर, ब्लॉक ए का टेम्परेचर जो है वो ब्लॉक बी के टेम्परेचर के बराबर होगा। दोनों का टेम्परेचर, टेम्परेचर दोनों का टेम्परेचर ब्लॉक ए और ब्लॉक बी का बराबर होगा।
The molecule of both object have the same kinetic energy. अब ये जो मालिक्यूल है, ब्लॉक ए के अंदर जितने भी मालिक्यूल है ये नज़र आ रहे हैं, और ब्लॉक बी के अंदर जो मालिक्यूल हैं, दोनों की molecule both have the same kinetic energy. अब दोनों की जो है काइनेटिक एनर्जी वो सेम होगी। जब काइनेटिक एनर्जी सेम होगी, the two object are said to be thermal equilibrium. तो हम कहेंगे कि ये दोनों बॉडी जो हैं वो थर्मल इक्विलिब्रियम में आ चुकी हैं। तो अभी मुझे उम्मीद है कि आपका थर्मल इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट जो है मज़ीद बेहतर हो गया, हो गया होगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि दोनों जो ब्लॉक ए था और ब्लॉक बी था, दोनों का टेम्परेचर एक है। जब दोनों का टेम्परेचर एक है तो net rate of net rate of heat transfer वो ज़ीरो हो जाएगी और टेम्परेचर ऑफ the block दोनों का वो इक्वल हो जाएगा और मालिक्यूल और मालिक्यूलों की जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो भी सेम होगी और ये हालत हो जाएगी जिसको हम कहते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। थर्मल इक्विलिब्रियम। तो उम्मीद है कि आप अभी आपका काफ़ी हद तक थर्मल इक्विलिब्रियम का जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो चुका होगा कि थर्मल इक्विलिब्रियम है क्या। थर्मल इक्विलिब्रियम अब थोड़ा सा हम इसको डिफाइन करते हैं और हम देखते हैं कि थर्मल इक्विलिब्रियम है क्या। तो जनाब थर्मल इक्विलिब्रियम जो है वो है, इसको हम अगर इसको डिफाइन करें, there is a no net flow of heat between two object. तो सिंपल से जो इसकी डेफिनेशन बनी वो ये है कि there is no net flow of heat between two, दोनों ऑब्जेक्ट में हीट का कोई फ्लो नहीं होगा। क्या होगा? There is no net flow of heat between two object, दोनों ऑब्जेक्ट में हीट का flow nothing. Two object have the same temperature, जब फ्लो ही नहीं होगा तो दोनों का टेम्परेचर कितना, दोनों two object have the same temperature. तो अब क्या होगा कि इक्विलिब्रियम के जो अगर हम डेफिनेशन करें तो थर्मल इक्विलिब्रियम में क्या होगा कि no net flow of heat, heat ना तो एक बॉडी से ए बॉडी से बी बॉडी में फ्लो नहीं करेगी, वो have the same, और दोनों बॉडी जो है ना उनका टेम्परेचर एक जैसा होगा। अभी अगर मेरे दोनों हाथ इनका इन, जो मेरे दोनों हाथ दिखा रहे हैं, there is no net flow of heat, ना मेरे दाएँ हाथ से बाएँ हाथ से कोई हीट फ्लो नहीं हो रही, दोनों कॉन्टैक्ट में है। तो two object have the same temperature, क्योंकि इन दोनों का टेम्परेचर सेम है। अब explain how अब हम explain how a liquid in glass thermometer, कि ग्लास थर्मामीटर के अंदर जो है explain how a liquid in glass thermometer. आप अगर कोई थर्मामीटर देखें ग्लास के, उसके अंदर आपको लिक्विड नज़र आएगा, उसके अंदर एक लिक्विड नज़र आएगा जो लेबॉर्ट्री थर्मामीटर है। तो अजीज़ तलबा, जब आपने कभी, जब आप लेबॉर्ट्री विजिट की तो वहाँ पे थर्मामीटर देखें, उसके अंदर आपको एक लिक्विड नज़र आएगा। तो लेबॉर्ट्री थर्मामीटर, ये हमने फिगर में आपको एक लेबॉर्ट्री थर्मामीटर दिखाया गया है जो आम हमारी लेबॉर्ट्रीज के अंदर मौजूद होता है। अब देखिए, a doctor use a thermometer to measure the patient body temperature. कि किसी जी ये जो डॉक्टर है ये इस पेशेंट की बॉडी का टेम्परेचर जो है वो मेजर कर रहा है। किस temperature, there is a difference in temperature before and after the measurement. आप, आप मेजरमेंट से पहले और बाद में इनका टेम्परेचर में डिफरेंस होगा। Doctor use thermometer to measure the patient temperature. There is a difference in the temperature before and there is difference between temperature before and after the measurement. तो जो मेजरमेंट में पहले और बाद में जो टेम्परेचर में इनमें डिफरेंट होगा। तो अब देख how liquid in glass work, तो ये लिक्विड कैसे काम करता है। तो हम क्या करते हैं कि जनाब ये एक ग्लास की राड है जिसको हम लेते हैं ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक, एक सौ इक्वल पार्ट में हम इसको डिवाइड कर देते हैं। द और सौ इक्वल पार्ट में हम divide, the bulb contain a fix mass of liquid such as a mercury. और इसके बल्ब के अंदर जो है ना वो यहाँ पे एक ख़ास किस्म की मरकरी की मकदार मौजूद होती है। When the liquid absorb heat it will expand. जब ये लिक्विड जो है इसके अंदर, when liquid absorb heat, ये हीट को अब्जॉर्ब करेगा, it will expand and rise the capillary tube. और, और जब ये क्या होगा, जब इसके अंदर लिक्विड जो है वो क्या करेगा कि जब ये हार्ड होगा तो ये एक्सपेंड होगा और यहाँ पे आपको ये लाइन नज़र आती हुई नज़र आएगी कि कहाँ तक गया है। अगर ये 97 तक गया है तो therefore the length of the liquid in the capillary tube indicate the magnitude of the temperature. और ये टेम्परेचर की मैग्नीट्यूड को ज़ीरो से लेकर हंड्रेड तक बताती है कि इसकी मैग्नीट्यूड कितनी है। How thermometer is calibrated, thermometer कैसे बनाया जाता है? Fix point, lower point, ice point, ice का पॉइंट हमने फिक्स लिए ले लिया जाता है। अपर पॉइंट जो है स्टीम पॉइंट लिया जाता है। तो जो लोअर पॉइंट है the temperature of pure melting ice वो ज़ीरो ले लिया जाता है। The temperature of steam from water that is boiling under the atmosphere वो हंड्रेड ले लिया जाता है। The range between the fix point is divided into equal हंड्रेड इक्वल पार्ट में कर दिया जाता है। Each division one C the thermometer is called calibrated ready. और ये एक इस तरह हम एक थर्मामीटर जो है वो डिज़ाइन कर लेते हैं। ये दो लोअर पॉइंट आइस पॉइंट लिया जाता है, अपर पॉइंट स्टीम पॉइंट लिया जाता है और ये प्योर वाटर के अंदर किया जाता है। Scale and unit temperature obtain by choosing two temperature fix point. और दो वो फिक्स पॉइंट कौन से, एक ये वाला पॉइंट और दूसरा ये वाला पॉइंट। अब calibrated of the thermometer involve following step. ये इसमें अंदर ये होते हैं, एक ice, filter funnel, beaker, water, ये आइस पॉइंट है, यहाँ पे ये आइस पॉइंट है थर्मामीटर बनाने का, ये स्टीम पॉइंट है, ये स्टीम पॉइंट यहाँ पर रखा जाता है, आइस पॉइंट यहाँ रखा जाता है। अब क्या किया जाता है, इन दोनों पॉइंटों के अंदर जो डिस्टेंस है उसको हंड्रेड इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लें, आप थर्मामीटर बना लें। और इसका जो फार्मूला है वो आपको यहाँ पे दे दिया गया, theta is equal to L theta minus L zero hundred L hundred L और डिवाइडेड बाई एल जीरो। अब देखिए length of the capillary in a centimetre at temperature, तो लेंथ को हम के, के, क्या करते हैं कि सेंटीमीटर डिवाइड कर लेते हैं। अब ये length of the capillary in a centimetre at ice point, अब आइस पॉइंट पे लेते हैं इन एट टेम्परेचर, तो लेंथ ऑफ लिक्विड, यहाँ पे हमने लिक्विड की लेंथ ले ली, ये theta temperature of the liquid C, length of the capillary in centimetre steam, steam के ऊपर आपने हंड्रेड ले लिया, स्टीम के ऊपर आपने हंड्रेड लिया, length of capillary at the ice point, और आइस पॉइंट पे आपने ज़ीरो ले लिया। तो जब ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, इसकी बुनियाद पे आप थर्मामीटर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, या थर्मो जितने भी थर्मामीटर है इसकी बुनियाद पे बनाए जाते हैं। Calculate the value of temperature. अब टेम्परेचर की हमने वैल्यू कैलकुलेट करनी है कि कितनी होगी, जैसे ये three point centimetre, nine point centimetre है, और यहाँ पे हमने तो ये कैसे हो, हो, होगी, आप अभी आप ये कितनी वैल्यू होगी, जहाँ जिस पॉइंट पे ये होगा उस पॉइंट को हम स्केल के ऊपर देख लेंगे कहाँ, उतना ही हमारे पास उतना ही वो टेम्परेचर उस चीज़ का हमें मेजर करके दे देगा। Characteristic of liquid in thermometer, और इस जो लिक्विड है उसकी कुछ करेक्टरिस्टिक है लिक्विड इन थर्मामीटर। एक तो इजीली सीन, कि आम तौर पे इसको आसानी से देखा जाए तो आम तौर पे देखा है कि थर्मामीटर के अंदर जो लिक्विड है उसको रेड कलर दे दिया जाता है, और रेड कलर जो होता है उससे आप क्या होता है कि उसकी रेड उसकी मदद से ये दूर से देखा जा सकता है और आसानी से नज़र आ जाता है। एक तो और इतना आसानी से देख। दूसरा एक्सपैंड एंड कंट्रैक्ट यूनिफॉर्मली, और दूसरी बात है कि जब एक्सपैंड और कंट्रैक्ट करें यूनिफॉर्मली करें, not stick to the glass, और ग्लास के साथ ये उसके साथ चिमटे नहीं कैपिलरी ट्यूब, तो ये जो इसकी तीन करेक्टरिस्टिक होती हैं जो हम इसको बयान करते हैं। तो अजीज़ तलबा, आपने देखा कि हीट क्या है, टेम्परेचर क्या है और इक्विलिब्रियम पोजीशन क्या है, और इस इक्विलिब्रियम पोजीशन की बुनियाद पे हम जो है वो किस तरह एक थर्मामीटर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये कंसेप्ट समझ आ गए होंगे। Thank you very much.